पहला प्रश्न है, पिस्टन के विषय में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। पहला ऑप्शन है, पिस्टन सिलेंडर के अंदर अप डाउन मोशन करता है। बिल्कुल सही है। पिस्टन इंजन सिलेंडर के अंदर रेसिप्रोकेटिंग गति करता है। यह भी बिल्कुल सही है। तीसरा, पिस्टन इंजन के अंदर टू एंड फ्रो गति करता है। ये तीनों ही ऑप्शन सही हैं, क्योंकि अप डाउन यानी ऊपर से नीचे की ओर गति, रेसिप्रोकेटिंग यानी आगे पीछे की ओर गति, जिसे हम टू एंड फ्रो मोशन भी कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पिस्टन के विषय में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। पहला ऑप्शन है, इंजन सिलेंडर के अंदर ईंधन के जलने से गैसें बनती हैं और तेज गति से फैलती हैं। इन गैसों के थ्रस्ट को पिस्टन द्वारा सहन किया जाता है। बिल्कुल सही है। पिस्टन कास्ट आयरन या एल्यूमिनियम अलॉय का बना होता है, यह भी बिल्कुल सही है। पिस्टन का सबसे अधिक गर्म भाग उसका क्राउन होता है। क्राउन यानी पिस्टन का हेड, जो कि पिस्टन का सबसे अधिक गर्म भाग होता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन से पिस्टन के कार्य हैं? सक्शन स्ट्रोक के समय पिस्टन इंजन सिलेंडर के अंदर वैक्यूम उत्पन्न करता है, जिससे सिलेंडर के अंदर चार्ज का सक्शन होता है। बिल्कुल सही है। कंप्रेशन स्ट्रोक के समय पिस्टन चार्ज को कंप्रेस करता है। कंप्रेशन स्ट्रोक के समय पिस्टन अपवर्ड मोशन करता है, जिससे कि चार्ज पिस्टन एवं सिलेंडर हेड के बीच में कंप्रेस होता है। तीसरा ऑप्शन है, पावर स्ट्रोक के समय गैसों के थ्रस्ट को सहन करता है एवं पावर को Connecting ROD के माध्यम से CRANKSHAFT तक पहुंचाता है। यह भी बिल्कुल सही है। चौथा, एग्जॉस्ट स्ट्रोक के समय जली हुई गैसों को धकेलकर एग्जॉस्ट वॉल्व के माध्यम से बाहर निकालता है। एग्जॉस्ट स्ट्रोक के समय पिस्टन ही जली हुई गैसों को धकेलता है, जिससे कि गैसें एग्जॉस्ट वॉल्व के माध्यम से बाहर निकल जाती हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी पिस्टन के कार्य हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से सत्य कथन की पहचान कीजिए। हम सभी जानते हैं पिस्टन इंजन सिलेंडर के अंदर मूव करता है, जिसके लिए पिस्टन एवं सिलेंडर के बीच में कुछ क्लियरेंस दिया जाता है, इसलिए पिस्टन एवं सिलेंडर के बीच में क्लियरेंस फिट होती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीन। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा पिस्टन का आवश्यक गुण नहीं है? पहला, इसका हीट एक्सपांशन कम होना चाहिए। बिल्कुल सही है। यदि पिस्टन का हीट एक्सपांशन अधिक होगा तो पिस्टन अधिक फैलेगा। पिस्टन को मजबूत भी होना चाहिए और पिस्टन भार में हल्का होना चाहिए। चौथा ऑप्शन है, इसमें पिस्टन स्लैब का गुण होना चाहिए। जी नहीं, पिस्टन स्लैब कोई गुण नहीं बल्कि दोष है।
जब PISTON CYLINDER के अंदर मूव करता है और यदि पिस्टन एवं सिलेंडर के बीच में अधिक क्लियरेंस होता है तो PISTON CYLINDER की दीवारों से टकराता है, जिसे पिस्टन स्लैप कहा जाता है। इसलिए पिस्टन में पिस्टन स्लैप का गुण नहीं होना चाहिए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर चार। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चित्र में दिखाए गए पिस्टन के भागों को पहचानिए। यहाँ पर चित्र में पिस्टन के भागों को ए से लेकर जी तक के लेटर्स के द्वारा दर्शाया गया है। आपको वीडियो को पॉज करके इन सभी भागों के नाम लिखने हैं। चलिए उत्तर देख लेते हैं। ए पार्ट को हम पिस्टन हेड या क्राउन कहते हैं। बी पार्ट को हम हीट डैम कहते हैं। यह पिस्टन हेड के नीचे बना हुआ एक ग्रूव होता है जो कि हेड की गर्मी को स्कर्ट में जाने से रोकता है। तीसरा कंप्रेशन रिंग ग्रूव है, जहां पर कंप्रेशन रिंग फिट रहती है। चौथा ऑयल रिंग ग्रूव है, जहां पर ऑयल रिंग फिट रहती है। ई वाला पार्ट रिंग लैंड है। किन्हीं भी दो PISTON RING के बीच का भाग रिंग लैंड कहलाता है। अगला भाग पिस्टन स्कर्ट है। यह पिस्टन का नीचे वाला खोखला भाग होता है और जी वाला भाग गजन पिन बॉस या पिस्टन पिन बॉस कहलाता है, जहां पर पिस्टन पिन या गजन पिन फिट रहती है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। पिस्टन स्कर्ट को खोखला यानी होलो क्यों बनाया जाता है? हम सभी जानते हैं कि पिस्टन स्कर्ट को खोखला बनाया जाता है। इसका कारण होता है पिस्टन का भार कम करना। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीन। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। यदि पिस्टन मटेरियल का हीट एक्सपांशन अधिक होगा तो उसके क्या प्रभाव होंगे? हीट एक्सपांशन अधिक होने का अर्थ है गर्मी प्राप्त करके पिस्टन का अधिक फैलना। पहला ऑप्शन है पिस्टन एवं सिलेंडर वॉल के बीच अधिक क्लियरेंस रखना होगा, क्योंकि क्लियरेंस कम होने पर पिस्टन सीज हो जाएगा। बिल्कुल सही है, यदि पिस्टन का हीट एक्सपांशन अधिक होगा तो पिस्टन अधिक फैलेगा एवं वह सीज हो जाएगा। क्लियरेंस अधिक होने पर पिस्टन स्लैप की समस्या उत्पन्न होगी। जी हाँ, हमने अभी चर्चा की थी कि यदि क्लियरेंस ज्यादा होता है तो पिस्टन चलते समय सिलेंडर की दीवार से टकराता है, जिसे पिस्टन स्लैप कहा जाता है। अधिक कूलिंग की आवश्यकता होगी। यदि पिस्टन मटेरियल का हीट एक्सपांशन अधिक होगा तो उसे ठंडा रखने के लिए अधिक कूलिंग की आवश्यकता होती है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पिस्टन एवं CONNECTING ROD किस पार्ट के द्वारा आपस में जुड़े रहते हैं? पिस्टन एवं CONNECTING ROD आपस में जुड़े होते हैं पिस्टन पिन के द्वारा, जिसे हम गजन पिन एवं रिस्ट पिन भी कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पिस्टन एवं सिलेंडर वॉल के बीच के गैप को क्या कहते हैं? पिस्टन एवं सिलेंडर वॉल के बीच का गैप कहलाता है पिस्टन क्लियरेंस। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
पिस्टन क्लियरेंस निम्न में से किस पर निर्भर नहीं करता? पिस्टन क्लियरेंस पिस्टन के मटेरियल पर निर्भर करता है। यदि मटेरियल का हीट एक्सपांशन अधिक होगा तो उसके लिए पिस्टन क्लियरेंस अधिक रखना होगा। इसी प्रकार से पिस्टन क्लियरेंस सिलेंडर के मटेरियल पर भी निर्भर करता है एवं सिलेंडर के बोर पर भी निर्भर करता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी पर निर्भर करता है। अगला प्रश्न देखते हैं। पिस्टन के किस मटेरियल के लिए अधिक पिस्टन क्लियरेंस की आवश्यकता होगी? हम सभी जानते हैं एल्यूमिनियम अलॉय का हीट एक्सपांशन अधिक होता है, इसलिए एल्यूमिनियम अलॉय के लिए अधिक पिस्टन क्लियरेंस की आवश्यकता होगी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन टू। अगला प्रश्न देखते हैं। पिस्टन डायामीटर एवं सिलेंडर बोर के बीच क्या संबंध होता है? हम सभी जानते हैं कि पिस्टन सिलेंडर के अंदर मूव करता है, इसलिए पिस्टन का डायामीटर सिलेंडर बोर से कम होना चाहिए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर टू। अगला प्रश्न देखते हैं। यदि पिस्टन एवं सिलेंडर समान मटेरियल के बने हों तो अधिक हीट एक्सपांशन किसका होगा? हम सभी जानते हैं सिलेंडर वॉल हमेशा वाटर जैकेट के संपर्क में रहती है, इसलिए सिलेंडर की कूलिंग पिस्टन से अधिक अच्छी होती है, इसलिए हीट एक्सपांशन पिस्टन का अधिक होगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पिस्टन का। अगला प्रश्न देखते हैं। पिस्टन स्लैब के विषय में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। इंजन के गर्म होने पर धीरे धीरे पिस्टन स्लैब बढ़ता जाता है। यह ऑप्शन गलत है, क्योंकि पिस्टन स्लैब तब उत्पन्न होता है जबकि पिस्टन एवं सिलेंडर वॉल के बीच में क्लियरेंस अधिक होता है। जैसे जैसे इंजन गर्म होता जाता है, यह क्लियरेंस कम होता जाता है एवं पिस्टन स्लैब भी कम होता जाएगा। इसलिए इंजन के गर्म होने पर धीरे धीरे पिस्टन स्लैब कम होता जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर टू। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सा पिस्टन रिंग का प्रकार नहीं है? पिस्टन रिंग मुख्यतः से दो प्रकार की होती है, कंप्रेशन रिंग एवं ऑयल रिंग। इसलिए अगर हम इन सारे ऑप्शंस को देखें तो ओ रिंग पिस्टन रिंग का प्रकार नहीं है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पिस्टन रिंग पिस्टन के किस भाग में फिट रहते हैं? हम सभी जानते हैं पिस्टन रिंग रिंग ग्रूव में फिट रहते हैं, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा रिंग ग्रूव। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। पिस्टन रिंग के कार्य के विषय में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। हम सभी जानते हैं पिस्टन रिंग कंबशन चैम्बर को सील करने का कार्य करती है। पिस्टन रिंग सिलेंडर वॉल से एक्स्ट्रा ऑयल को स्क्रैप करने का कार्य भी करती है एवं पिस्टन रिंग के माध्यम से ही पिस्टन की हीट को सिलेंडर वॉल को ट्रांसफर किया जाता है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं।
PISTON RING के मटेरियल के विषय में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। PISTON RING सामान्यतः कास्ट आयरन के बने होते हैं, बिल्कुल सही है। PISTON RING के ऊपर क्रोमियम की परत चढ़ाई जाती है, यह भी बिल्कुल सही है। क्रोमियम प्लेटेड रिंग का प्रयोग सामान्यतः टॉप रिंग में होता है, यह ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। ऑयल रिंग के संबंध में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। इंजनों में सामान्यतः एक ऑयल रिंग का प्रयोग किया जाता है, ये बिल्कुल सही है। यदि पिस्टन में दो ऑयल रिंग प्रयोग किए जाते हैं तो दोनों ऑयल रिंग कंप्रेशन रिंग एवं पिस्टन पिन बॉस के बीच प्रयोग किए जाते हैं। यह ऑप्शन गलत है, क्योंकि यदि पिस्टन में दो ऑयल रिंग प्रयोग किए जाएँगे तो एक ऑयल रिंग कंप्रेशन रिंग एवं पिस्टन पिन बॉस के बीच में एवं दूसरी रिंग पिस्टन पिन बॉस के नीचे प्रयोग की जाती है। तो इस प्रश्न में गलत यानी असत्य कथन होगा ऑप्शन नंबर टू। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ब्लो बाई से आप क्या समझते हैं? जब पिस्टन एवं सिलेंडर वॉल के बीच में कोई क्लियरेंस रह जाता है तो कंबशन चैम्बर से जली हुई गैसें लीक होकर संप में पहुँच जाती हैं, जिसे हम ब्लो बाई कहते हैं। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन, यानी सिलेंडर की दीवार एवं पिस्टन के बीच से गैसों का लीक होकर संप में पहुँचना। अगला प्रश्न देखते हैं। क्रॉस सेक्शन के डिजाइन के आधार पर निम्न में से कौन सा कंप्रेशन रिंग का प्रकार नहीं है? Rectangular ring, taper faced ring, barrel faced ring, inside bevel ring, keystone ring, ये सभी क्रॉस सेक्शन के आधार पर PISTON RING यानी कंप्रेशन रिंग के प्रकार हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। यदि आप इन रिंग के विषय में अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप मेरा PISTON RING वाला वीडियो जरूर देखें। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। किस प्रकार की कंप्रेशन रिंग सिलेंडर वॉल से ऑयल को अच्छी तरह स्क्रैप कर सकती है, किंतु इसमें ब्लो बाई की समस्या बनी रहती है? टेपर फेज रिंग एक ऐसी कंप्रेशन रिंग है जो सिलेंडर वॉल से ऑयल को अच्छी तरह स्क्रैप कर सकती है, लेकिन ब्लो बाई को नहीं रोक पाती। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा टेपर फेज्ड रिंग। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किस प्रकार की कंप्रेशन रिंग अधिकतर टॉप रिंग में प्रयोग होते हैं, क्योंकि यह ब्लो बाई को अच्छी तरह कंट्रोल कर पाते हैं? हम सभी जानते हैं बैरल फेज्ड रिंग वे कंप्रेशन रिंग हैं जो टॉप रिंग में प्रयोग होते हैं, क्योंकि ये ब्लो बाई को अच्छी तरह कंट्रोल कर पाते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। किस प्रकार की कंप्रेशन रिंग ग्रूव में कार्बन जमा नहीं होने देती? की स्टोन रिंग वह कंप्रेशन रिंग है जो ग्रूव में कार्बन जमा नहीं होने देती, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा की स्टोन रिंग। अगला प्रश्न देखते हैं।
जॉइंट के डिजाइन के आधार पर निम्न में से कौन सा कंप्रेशन रिंग का प्रकार है? Butt joint, angle joint, step joint एवं सील जॉइंट, ये सभी जॉइंट के आधार पर कंप्रेशन रिंग के प्रकार हैं। तो इसका सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सा ऑयल रिंग का प्रकार है? Single piece oil ring, Duaflex oil ring एवं टी फ्लेक्स ऑयल रिंग, ये तीनों ही ऑयल रिंग के प्रकार हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। रेल, क्रिम्ड स्प्रिंग एवं एक्सपांडर किस प्रकार की रिंग के भाग हैं? ये सभी भाग हैं डुआफ्लेक्स ऑयल रिंग के। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू। अगला प्रश्न देखते हैं। किस प्रकार की रिंग में एक एक्सपांडर एवं दो स्क्रैपर होते हैं? एक एक्सपांडर एवं दो स्क्रैपर होते हैं टी फ्लेक्स ऑयल रिंग में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। PISTON RING एंड क्लियरेंस के विषय में सत्य कथन है। पहला ऑप्शन है पिस्टन के सिलेंडर में फिट होने पर PISTON RING के जॉइंट्स के बीच का gap piston ring end clearance कहलाता है। ये बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन, इसका मान 0.178 mm से लेकर 0.50 mm तक हो सकता है। यह भी बिल्कुल सही है। और तीसरा, यदि यह क्लियरेंस अधिक हो तो ब्लो बाई की समस्या हो सकती है। ये सभी ऑप्शन सही हैं, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। PISTON RING साइड क्लियरेंस के विषय में सत्य कथन है। PISTON RING साइड क्लियरेंस यानी PISTON RING का ग्रूव में क्लियरेंस, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर चार। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। गजन पिन को पिस्टन के किस भाग में फिट किया जाता है? हम सभी जानते हैं गजन पिन फिट होती है गजन पिन बॉस यानी PISTON पिन बॉस में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। गजन पिन CONNECTING ROD के किस भाग में फिट रहती है? गजन पिन CONNECTING ROD के स्मॉल एंड में फिट रहती है, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा स्मॉल एंड। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। गजन पिन एवं CONNECTING ROD के स्मॉल एंड के बीच किस प्रकार की बेयरिंग फिट की जाती है? CONNECTING ROD के स्मॉल एंड में फिट रहती है बुश बेयरिंग। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन चार। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। गजन पिन एवं CONNECTING ROD के स्मॉल एंड के बीच फिट होने वाले बुश बेयरिंग किस मटेरियल के बने होते हैं? ये बुश बेयरिंग बने होते हैं ब्रॉन्ज या गन मेटल के। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू। अगला प्रश्न देखते हैं।
गजन पिन को पिस्टन बॉस में किसके द्वारा लॉक किया जाता है? गजन पिन को पिस्टन बॉस में लॉक करने के लिए सर्क्लिप पिन का प्रयोग किया जाता है, जिसे हम स्नैप रिंग भी कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा स्नैप रिंग। अगला प्रश्न देखते हैं। गजन पिन सामान्यतः किस मटेरियल की बनी होती है? गजन पिन सामान्यतः बनी होती है निकिल क्रोमियम अलॉय स्टील की। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर वन। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। गजन पिन को खोखला क्यों बनाया जाता है? गजन पिन को खोखला बनाया जाता है ताकि यह मजबूती बनाए रखने के साथ साथ इसका भार भी कम किया जा सके। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा गजन पिन का प्रकार नहीं है? Fix pin, semi floating pin एवं फुल फ्लोटिंग पिन गजन पिन के प्रकार होते हैं, लेकिन सेमी फिक्स पिन गजन पिन का प्रकार नहीं है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सेमी फिक्स पिन। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। गजन पिन के विषय में असत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला है full floating gudgeon pin connecting rod के स्मॉल एंड एवं गजन पिन बॉस दोनों में ही घूमने के लिए फ्री होते हैं। यह ऑप्शन बिल्कुल सही है। फुल फ्लोटिंग पिन वह पिन होती है जो Connecting ROD के स्मॉल एंड में भी घूम सकती है एवं गजन पिन बॉस में भी घूम सकती है। दूसरा ऑप्शन है semi floating gudgeon pin connecting rod के स्मॉल एंड में फिक्स रहती है एवं गजन पिन बॉस में घूमने के लिए फ्री होती है। यह ऑप्शन भी सही है। सेमी फ्लोटिंग पिन का अर्थ है ऐसी पिन जो Connecting ROD के स्मॉल एंड में फिक्स रहे और केवल गजन पिन बॉस में घूमे। तीसरा ऑप्शन है fix gudgeon pin gudgeon pin boss में फिक्स रहती है एवं Connecting ROD के स्मॉल एंड में घूमने के लिए फ्री होती है। बिल्कुल सही है, फिक्स गजन पिन वह पिन होती है जो गजन पिन बॉस में फिक्स रहती है एवं Connecting ROD के स्मॉल एंड में घूम सकती है। चौथा ऑप्शन देखते हैं। चौथा ऑप्शन है semi floating gudgeon pin gudgeon pin boss में फिक्स रहती है एवं Connecting ROD के स्मॉल एंड में घूमने के लिए फ्री होती है। यह कथन असत्य है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर चार। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। गजन पिन एवं पिस्टन पिन बॉस के बीच किस प्रकार की फिट रहती है? गजन पिन एवं पिस्टन पिन बॉस के बीच में होती है पुश फिट। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन टू। अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में दिखाए गए टूल का प्रयोग किस कार्य में किया जाता है? यहां पर चित्र में जो टूल दिखाया गया है वह है सर्क्लिप प्लायर, जिसका प्रयोग सर्क्लिप पिन या स्नैप रिंग को फिट करने एवं निकालने में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में दिखाए गए टूल का प्रयोग किस कार्य में किया जाता है? यहाँ चित्र में जो टूल दिखाया गया है उसका प्रयोग पिस्टन रिंग को पिस्टन पर चढ़ाने एवं रिंग को निकालने में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन टू। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में दिखाए गए टूल का प्रयोग किस कार्य में किया जाता है?
यहाँ पर चित्र में जो टूल दिखाया गया है उसे हम कहते हैं वॉल्व स्प्रिंग कंप्रेसर, जिसका प्रयोग इंजन से वॉल्व निकालने में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन वन। अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में दिखाए गए टूल का प्रयोग किस कार्य में किया जाता है? यहाँ पर चित्र में PISTON RING कंप्रेसर दिखाया गया है, जो कि पिस्टन को सिलेंडर में फिट करते समय प्रयोग किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन चार। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। चित्र में दिखाए गए टूल का प्रयोग किस कार्य में किया जाता है? यहाँ पर चित्र में जो टूल दिखाया गया है इसे हम बोलते हैं पुली पुलर या बेयरिंग पुलर, जिसका प्रयोग पुली एवं बेयरिंग को निकालने में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन टू। अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में दिखाए गए टूल का प्रयोग किस कार्य में किया जाता है? यहाँ पर चित्र में जो टूल दिखाया गया है इसका प्रयोग किया जाता है PISTON RING ग्रूव साफ करने में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन वन। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। Connecting ROD के विषय में सत्य कथन है। पहला ऑप्शन, Connecting ROD पिस्टन को CRANKSHAFT से जोड़ती है, बिल्कुल सही है। Connecting ROD का स्मॉल एंड गजन पिन के द्वारा पिस्टन से जुड़ा रहता है, बिल्कुल सही है। Connecting ROD का बिग एंड क्रैंक पिन के द्वारा CRANKSHAFT से जुड़ा रहता है, यह ऑप्शन भी सही है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। Connecting ROD के विषय में सत्य कथन है। पहला ऑप्शन, Connecting ROD के द्वारा ही पिस्टन की मोशन CRANKSHAFT को ट्रांसफर की जाती है, बिल्कुल सही है। Connecting ROD का स्मॉल एंड रेसिप्रोकेटिंग गति एवं बिग एंड वृत्तीय गति करता है, बिल्कुल सही है। Connecting ROD का स्मॉल एंड पिस्टन के साथ रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है एवं Connecting ROD का बिग एंड CRANKSHAFT के साथ सर्कुलर मोशन करता है। तीसरा ऑप्शन, Connecting ROD के स्मॉल एंड में बुश बेयरिंग फिट रहते हैं। ये सभी ऑप्शन सही हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Connecting ROD निम्न में से किस मटेरियल की नहीं बनी होती है? Connecting rod forge steel, malleable cast iron, graphite cast iron, aluminium alloy, इन सभी की बनी होती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन फाइव। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। Connecting ROD के शैंक की आकृति कैसी होती है? Connecting ROD के शैंक को आई सेक्शन में बनाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा आई सेक्शन। अगला प्रश्न देखते हैं। Connecting ROD की शैंक में बिग एंड से लेकर स्मॉल एंड तक एक होल किया जाता है, क्यों? Connecting ROD में बिग एंड एवं स्मॉल एंड के बीच में एक होल रहता है, जो कि बिग एंड से स्मॉल एंड को ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल की सप्लाई करता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न देखते हैं। Connecting ROD के विषय में सत्य कथन है।
सिंगल पीस Connecting ROD का बिग एंड एक ही पीस में बना होता है। जी हाँ, जिस Connecting ROD का बिग एंड एक पीस में बना होता है उसे हम सिंगल पीस Connecting ROD कहते हैं, एवं जिस Connecting ROD का बिग एंड दो पीस में बना होता है उसे हम स्प्लिट पीस Connecting ROD कहते हैं। सिंगल पीस Connecting ROD में फिट होने वाली CRANKSHAFT को दो पीस में बनाया जाता है, इसलिए इस प्रश्न के सभी ऑप्शन सही हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन चार। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बियरिंग क्रश के विषय में असत्य कथन है। पहला ऑप्शन, बियरिंग के घिसकर टूट जाने को बियरिंग क्रश कहते हैं। यह ऑप्शन असत्य है। दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं। Connecting ROD के बिग एंड में बिठाई गई बियरिंग के क्रैंक पिन के साथ घूमने को रोकने के लिए बियरिंग क्रश का प्रयोग किया जाता है। बिल्कुल सही है। आप डायग्राम में देखें तो बियरिंग यहाँ पर हल्की सी ऊपर निकली हुई है। इस ऊपर निकले भाग को ही हम बियरिंग क्रश कहते हैं। बियरिंग क्रश के कारण बेयरिंग बिग एंड में सरलतापूर्वक और मजबूती से बैठ जाती है, जिसके कारण Connecting ROD के बिग एंड में यह बेयरिंग नहीं घूमती। तो इस प्रश्न का सही उत्तर यानी असत्य कथन है ऑप्शन नंबर वन। अगला प्रश्न देखते हैं। CRANKSHAFT का मुख्य कार्य क्या होता है? CRANKSHAFT PISTON की रेसिप्रोकेटिंग मोशन को रोटरी मोशन में कन्वर्ट करती है। CRANKSHAFT द्वारा फ्लाई व्हील को वृत्तीय गति प्रदान की जाती है। तीसरा, CRANKSHAFT द्वारा इंजन के विभिन्न भागों जैसे कि CAMSHAFT, कूलिंग फैन इत्यादि को भी चलाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चित्र में CRANKSHAFT को दिखाया गया है, इसके मुख्य भागों को पहचानिए। यहाँ पर CRANKSHAFT के पांच भाग दिखाए गए हैं। आपको वीडियो को पॉज करके इन भागों के नाम लिखने हैं। चलिए सही उत्तर देखते हैं। पहला भाग मेन जर्नल कहलाता है। मेन जर्नल की पहचान है, जो जर्नल एक सरल रेखा में होते हैं उन्हें हम मेन जर्नल कहते हैं। दूसरा भाग थ्रो या क्रैंक पिन कहलाता है, जहां पर Connecting ROD का बिग एंड फिट रहता है। तीसरा भाग वेब या क्रैंक आर्म कहलाता है। चौथा भाग बैलेंसिंग वेट या क्रैंक वेट कहलाता है एवं पांचवा भाग ऑयल पैसेज है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। निम्न में से किस भाग को CRANKSHAFT से ड्राइव नहीं मिलती है? CAMSHAFT को CRANKSHAFT के द्वारा ही चलाया जाता है। ऑयल पंप को CAMSHAFT द्वारा चलाया जाता है, ना कि CRANKSHAFT के द्वारा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑयल पंप। इसके बाद ऑप्शन है रेडिएटर फैन एवं फ्लाई व्हील, जो कि CRANKSHAFT से ही ड्राइव लेते हैं, इसलिए ऑयल पंप CRANKSHAFT से ड्राइव नहीं लेता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑयल पंप। अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में CRANKSHAFT को दिखाया गया है, जिसमें कुछ ड्रिल्ड होल दिखाए गए हैं। इन होल्स का क्या उपयोग है? ये होल क्रैंक वेट में किए गए हैं, जो कि CRANKSHAFT की बैलेंसिंग के लिए किए जाते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन तीन। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन इंजन बैलेंसिंग से संबंधित नहीं है?
वाइब्रेशन डैम्पर इंजन बैलेंसिंग के लिए प्रयोग किए जाते हैं। थ्रो अरेंजमेंट भी इंजन बैलेंसिंग के लिए ही प्रयोग किए जाते हैं। फायरिंग ऑर्डर भी इंजन बैलेंसिंग के लिए प्रयोग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी, यानी ये सभी टर्म इंजन बैलेंसिंग से संबंधित हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। CRANKSHAFT अरेंजमेंट के संबंध में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। चार सिलेंडर इंजन में एक नंबर एवं चार नंबर के पिस्टन का थ्रो अरेंजमेंट दो एवं तीन नंबर के पिस्टन के विपरीत एवं 180 डिग्री पर होता है। बिल्कुल सही है। चार सिलेंडर इनलाइन इंजन में एक एवं चार नंबर के पिस्टन एक दिशा में एवं दो एवं तीन नंबर के पिस्टन उसके विपरीत दिशा में गति करते हैं, इसलिए इनका थ्रो अरेंजमेंट 180 डिग्री पर होता है। इसी प्रकार से छह सिलेंडर इंजन में एक एवं छह नंबर के पिस्टन एक दिशा में, दो एवं पाँच नंबर के पिस्टन एक दिशा में एवं तीन एवं चार नंबर के पिस्टन एक दिशा में गति करते हैं एवं इनके बीच में 120 डिग्री का थ्रो अरेंजमेंट होता है। इसी तरह V8 इंजन की CRANKSHAFT का थ्रो अरेंजमेंट चार सिलेंडर इंजन के समान ही होता है। ये तीनों ही ऑप्शन सही हैं, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन फोर। अगला प्रश्न देखते हैं। चार सिलेंडर इनलाइन इंजन के पहले सिलेंडर में यदि कंप्रेशन स्ट्रोक हो रहा हो तो दूसरे सिलेंडर में निश्चित रूप से कौन सा स्ट्रोक नहीं हो रहा होगा? हम सभी जानते हैं चार सिलेंडर इनलाइन इंजन में पहला एवं चौथा पिस्टन एक दिशा में गति करते हैं एवं दूसरे एवं तीसरे पिस्टन एक एवं चार के विपरीत दिशा में गति करते हैं। इसलिए यदि पहले सिलेंडर में कंप्रेशन स्ट्रोक हो रहा है तो इसका अर्थ हुआ कि यह पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की ओर गति कर रहा होगा। इसलिए दो एवं तीन नंबर का पिस्टन डाउनवर्ड मोशन यानी टीडीसी से बीडीसी की ओर गति कर रहे होंगे। इसलिए इनमें या तो सक्शन स्ट्रोक हो रहा होगा या पावर स्ट्रोक हो रहा होगा, लेकिन निश्चित रूप से एग्जॉस्ट स्ट्रोक नहीं हो रहा होगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा एग्जॉस्ट स्ट्रोक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। चार सिलेंडर इंजन में प्रयोग होने वाला फायरिंग ऑर्डर कौन सा है? चार सिलेंडर इंजन में सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है एक तीन चार दो, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला प्रश्न देखते हैं। इनलाइन छह सिलेंडर इंजन में सर्वाधिक प्रयोग होने वाला फायरिंग ऑर्डर कौन सा है? इनलाइन छह सिलेंडर इंजन में सर्वाधिक प्रचलित फायरिंग ऑर्डर है one five three six two four. चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। वी सिक्स इंजन में सर्वाधिक प्रयोग होने वाला फायरिंग ऑर्डर कौन सा है? वी सिक्स इंजन में सर्वाधिक प्रयोग होता है एक छह पाँच चार तीन दो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इनलाइन आठ सिलेंडर इंजन में सर्वाधिक प्रयोग होने वाला फायरिंग ऑर्डर कौन सा है? इनलाइन आठ सिलेंडर इंजन में सर्वाधिक प्रचलित फायरिंग ऑर्डर है one eight seven three six five four two. चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। वी एट इंजन में सर्वाधिक प्रयोग होने वाला फायरिंग ऑर्डर कौन सा है? वी एट इंजन में सर्वाधिक प्रयोग होता है एक तीन दो पाँच आठ छः सात चार।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सिंगल सिलेंडर के स्थान पर मल्टी सिलेंडर इंजन बनाने का क्या लाभ होता है? सिंगल सिलेंडर इंजन के स्थान पर मल्टी सिलेंडर इंजन प्रयोग किए जाते हैं क्योंकि इनकी बैलेंसिंग अधिक अच्छी होती है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन तीन। अगला प्रश्न देखते हैं। चार सिलेंडर इंजन में कितने डिग्री का पावर ओवरलैप होता है? पावर ओवरलैप का अर्थ है कितने समय तक किन्हीं भी दो सिलेंडरों में एक साथ पावर स्ट्रोक हो रहा हो। चार सिलेंडरों इंजनों में कोई भी पावर ओवरलैप नहीं होता, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ज़ीरो डिग्री। अगला प्रश्न देखते हैं। छह सिलेंडर इनलाइन इंजन में कितने डिग्री का पावर ओवरलैप होता है? छह सिलेंडर इंजन में साठ डिग्री का पावर ओवरलैप होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। एट सिलेंडर इनलाइन इंजन में कितने डिग्री का पावर ओवरलैप होता है? एट सिलेंडर इनलाइन इंजन में 90 डिग्री का पावर ओवरलैप होता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 90 डिग्री। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कैम शाफ्ट को किसके द्वारा ड्राइव मिलती है? कैम शाफ्ट को क्रैंक शाफ्ट के द्वारा ड्राइव मिलती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। कैम शाफ्ट को किसके द्वारा ड्राइव मिलती है? कैम शाफ्ट को बेल्ट, चेन एवं गियर तीनों के द्वारा ड्राइव दी जाती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं। कैम शाफ्ट की स्पीड के विषय में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। फोर स्ट्रोक इंजनों में जब CRANKSHAFT दो चक्कर घूमती है तब प्रत्येक वॉल्व को एक बार खुलना एवं बंद होना होता है, इसलिए कैम शाफ्ट की स्पीड CRANKSHAFT से आधी होनी चाहिए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन टू। अगला प्रश्न देखते हैं। कैम शाफ्ट गियर एवं CRANKSHAFT गियर में दांतों की संख्या के विषय में सत्य कथन है। हमने अभी जाना कि कैम शाफ्ट को CRANKSHAFT से आधी स्पीड पर घूमना होता है, इसलिए कैम शाफ्ट गियर में दांतों की संख्या CRANKSHAFT गियर में दांतों की संख्या की दुगनी होगी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन वन। अगला प्रश्न देखते हैं। कैम शाफ्ट के कार्य के विषय में असत्य कथन है। पहला, टाइमिंग के अनुसार इंजन वॉल्व को खोलना एवं बंद करना, यह कैम शाफ्ट का ही कार्य है। दूसरा, ऑयल पंप को ड्राइव प्रदान करना, यह भी कैम शाफ्ट का कार्य है। डिस्ट्रीब्यूटर को ड्राइव प्रदान करना, पेट्रोल इंजनों में डिस्ट्रीब्यूटर को ड्राइव भी कैम शाफ्ट के माध्यम से दी जाती है और फ्लाई व्हील को ड्राइव करना कैम शाफ्ट का कार्य नहीं है, क्योंकि फ्लाई व्हील को CRANKSHAFT के द्वारा ड्राइव दी जाती है। तो इस प्रश्न में असत्य कथन होगा ऑप्शन चार। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से किस प्रकार के इंजन में दो कैम शाफ्ट प्रयोग किए जाते हैं? टी हेड इंजन वे इंजन होते हैं जिनमें दो कैम शाफ्ट प्रयोग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा टी हेड इंजन। अगला प्रश्न देखते हैं।
आइडलर गियर का क्या कार्य होता है? आइडलर गियर CRANKSHAFT एवं CAMSHAFT गियर के बीच में प्रयोग किया जाता है ताकि इन दोनों को एक समान दिशा में घुमाया जा सके। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन टू, यानी CRANKSHAFT एवं CAMSHAFT को समान दिशा में चलाना। अगला प्रश्न देखते हैं, बेयरिंग प्रयोग करने के क्या उद्देश्य होते हैं? बेयरिंग को दो पार्ट्स के बीच में फ्रिक्शन को कम करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसके साथ ही बेयरिंग पार्ट्स पर पड़ने वाले लोड को भी सहन करते हैं एवं पार्ट्स के चलने से उत्पन्न होने वाले शोर को भी कम करते हैं एवं स्वयं घिसकर पार्ट्स को सुरक्षित भी रखते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, मैन बेयरिंग किसे कहा जाता है? CRANKSHAFT मैन जर्नल एवं इंजन ब्लॉक के बीच में प्रयोग होने वाली बेयरिंग को मैन बेयरिंग कहा जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न देखते हैं, फ्लाई व्हील के कार्यों के विषय में सत्य कथन है। फ्लाई व्हील पावर स्ट्रोक के समय पावर को स्टोर करता है एवं बाकी तीन स्ट्रोक के समय यह पावर उपलब्ध कराता है। फ्लाई व्हील इंजन को बैलेंस करने का कार्य भी करता है एवं फ्लाई व्हील के द्वारा ही इंजन को स्टार्ट किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, फ्लाई व्हील पर रिंग गियर का क्या कार्य होता है? फ्लाई व्हील पर जो रिंग गियर होता है उससे ही स्टार्टर मोटर कनेक्ट रहती है एवं स्टार्टर मोटर को स्टार्ट करने पर फ्लाई व्हील पर चढ़े हुए रिंग गियर के द्वारा ही फ्लाई व्हील को घुमाया जाता है। इसलिए रिंग गियर इंजन को स्टार्ट करने में सहयोगी होते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न देखते हैं, फ्लाई व्हील एवं रिंग गियर के बीच कौन सी फिट होती है? फ्लाई व्हील पर रिंग गियर को चढ़ाते समय श्रिंकेज फिट का प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ऑयल पंप को किससे ड्राइव मिलती है? हम सभी जानते हैं ऑयल पंप को CAMSHAFT के द्वारा ड्राइव दी जाती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, automobile वाहनों में मुख्यतः किस प्रकार के ऑयल पंप का प्रयोग किया जाता है? automobile वाहनों में मुख्य रूप से गियर टाइप ऑयल पंपों का प्रयोग होता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन चार। अगला प्रश्न देखते हैं, चित्र में दिखाए गए इंजन के भाग को पहचानिए। यहां पर जो पार्ट दिखाया गया है वह है इंजन लाइनर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन वन। अगला प्रश्न देखते हैं, CYLINDER LINER किस मटेरियल के बने होते हैं? CYLINDER LINER को कास्ट आयरन एवं एल्यूमिनियम अलॉय दोनों के द्वारा ही बनाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त दोनों। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा CYLINDER LINER का प्रकार नहीं है? CYLINDER LINER मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, वेट लाइनर एवं ड्राई लाइनर। इसलिए आई लाइनर CYLINDER LINER का प्रकार नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस CYLINDER LINER का संपर्क सीधे वाटर जैकेट से होता है? वेट लाइनर वे लाइनर होते हैं जिनका संपर्क सीधे वाटर जैकेट से होता है, इसीलिए इन्हें वेट लाइनर भी कहा जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा वेट लाइनर। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से किस CYLINDER LINER पर रबर की रिंग लगाने की आवश्यकता होती है? जैसा कि हमने अभी जाना, वेट लाइनर का संपर्क सीधे वाटर जैकेट से होता है, इसलिए वाटर की लीकेज को रोकने के लिए इनमें रिंग लगाने की आवश्यकता होती है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा वेट लाइनर। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से किस CYLINDER LINER को फिट करने से पहले पुराने लाइनर को पूरी तरह से निकालना आवश्यक नहीं होता? हमने अभी चर्चा की कि वेट लाइनर का संपर्क सीधे वाटर जैकेट से होता है, इसलिए नए लाइनर लगाते समय वेट लाइनरों को पूरी तरह बाहर निकालना होता है, लेकिन ड्राई लाइनर फिट करते समय पुराने लाइनर को निकालना आवश्यक नहीं होता। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ड्राई लाइनर। अगला प्रश्न देखते हैं। सिलेंडर बोर वियर क्या होता है? सिलेंडर बोर वियर का अर्थ है सिलेंडर बोर का घिस जाना, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन टू। अगला प्रश्न देखते हैं। सिलेंडर बोर बियर का क्या प्रभाव होता है? सिलेंडर बोर बियर यानी सिलेंडर के घिस जाने पर CYLINDER LINER एवं पिस्टन के बीच का क्लियरेंस बढ़ जाता है, जिससे कंप्रेशन लीक होने की समस्या उत्पन्न होती है एवं ब्लो बाई की समस्या भी उत्पन्न हो जाती है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं। सिलेंडर बोर बियर के संभावित कारण कौन से होते हैं? जब PISTON CYLINDER की वॉल पर थ्रस्ट डालता है तो उसे पिस्टन साइड थ्रस्ट कहते हैं, जिसके कारण सिलेंडर घिस जाता है। PISTON RING भी लगातार सिलेंडर की दीवारों पर प्रेशर बना के रखते हैं, जिसके कारण भी सिलेंडर घिसता है। सिलेंडर के अत्यधिक गर्म होने पर भी सिलेंडर ज्यादा घिसता है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। पिस्टन की थ्रस्ट साइड कौन सी होती है? थ्रस्ट साइड का अर्थ है जो साइड अधिक घिसती है। पिस्टन में गजन पिन के लंबवत जो साइड होती है उसे ही थ्रस्ट साइड कहा जाता है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू यानी गजन पिन के लंबवत। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सा सिलेंडर बोर वियर का प्रकार है? टेपर वियर एवं ओवल वियर सिलेंडर वियर के प्रकार होते हैं। ओवल वियर को आउट ऑफ राउंड वियर भी कहते हैं, इसलिए ये सभी सिलेंडर बोर वियर के प्रकार हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। टेपर वियर के विषय में सत्य कथन का चुनाव कीजिए।
जब इंजन सिलेंडर टीडीसी पर अधिक घिस जाता है एवं बीडीसी पर कम घिसता है तो इंजन सिलेंडर के अंदर टेपर वियर उत्पन्न होती है। टेपर वियर में टीडीसी के निकट सिलेंडर बोर बीडीसी के निकट सिलेंडर बोर से अधिक हो जाता है, बिल्कुल सही है। सिलेंडर का ऊपरी भाग उसके निचले भाग की तुलना में अधिक गर्म होता है, जिसके कारण टेपर वियर होती है, बिल्कुल सही है। सिलेंडर के ऊपरी भाग में गैसों का कंबशन होता है, जिससे वह भाग अधिक गर्म रहता है एवं अधिक घिसता है। तीसरा, सिलेंडर के ऊपरी भाग में ल्यूब्रिकेशन की कमी के कारण भी टेपर वियर होती है। सिलेंडर के ऊपरी भाग में लुब्रिकेशन ऑयल अच्छी तरह नहीं पहुंच पाता, जिससे वह भाग अधिक घिसता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं। ओवल वियर के संबंध में सत्य कथन का चुनाव कीजिए। ओवल वियर का अर्थ है इंजन सिलेंडर का ओवल शेप का हो जाना। जब PISTON PISTON सिलेंडर की वॉल पर थ्रस्ट डालता है तो थ्रस्ट साइड का डायामीटर अधिक हो जाता है, जिसके कारण इंजन सिलेंडर में ओवल वियर उत्पन्न होती है। पहला ऑप्शन, ओवल वियर में सिलेंडर की आकृति अंडाकार हो जाती है, सही है। ओवल वियर में थ्रस्ट साइड पर cylinder bore non thrust side पर सिलेंडर बोर से अधिक होता है, बिल्कुल सही है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा उपरोक्त दोनों कथन सत्य हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सिलेंडर बोर या सिलेंडर बोर बियर को मापने के लिए किस टूल का प्रयोग किया जाता है? इसके लिए प्रयोग किया जाता है डायल बोर गेज का। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन चार। अगला प्रश्न देखते हैं। टेपर वियर का पता लगाने के लिए सिलेंडर बोर का मापन कितने स्थानों पर किया जाना चाहिए? टेपर वियर का पता लगाने के लिए सिलेंडर बोर को तीन स्थानों पर मापते हैं, टीडीसी पर, मध्य भाग में एवं बीडीसी पर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन तीन। अगला प्रश्न देखते हैं। मल्टी सिलेंडर इंजनों में सिलेंडर वियर के विषय में सत्य कथन है। मल्टी सिलेंडर इंजनों में सभी सिलेंडरों का वियर अलग-अलग होता है, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन टू। अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में दिखाए गए टूल को पहचानिए। चित्र में जो टूल दिखाया गया है उसे हम बोलते हैं सिलेंडर डायल बोर गेज, जिसका प्रयोग सिलेंडर बोर को मापने में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन टू। अगला प्रश्न देखते हैं। चित्र में दिखाए गए इंजन के पार्ट को पहचानिए। चित्र में एक फ्लाई व्हील दिखाया गया है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन वन। अगला प्रश्न है, चित्र में दिखाए गए इंजन के पार्ट को पहचानिए। चित्र में एक गजन पिन को दिखाया गया है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा गजन पिन। आशा करता हूं आपको आज का वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो आप वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।